इस वीडियो हम लोग डिस्कस करेंगे न्यूटिशन इन प्लांट्स क्लास 7 साइन्स चैप्टर नूबर 1 कम्प्लीट एंची आटी समरी तो समरी में क्या दिया हुआ है कि और लिविंग और्निजम टेक फूड एंड यूटिलाइज तो गेट एनरजी प्रफॉर्ट प्रफॉड the growth and maintenance of their body जितने भी लिविंग और्निजम होते हैं वो फूड को टेक करते हैं उसको पूरा पूरी तरह से यूटिलाइज करते हैं और उससे एनरजी प्राप्त करते हैं जिससे क्या होता है growth होता है और उनका body जो होता है उनमें maintenance होते रहता है green plants, first point हम लोगा cover हो गया green plants synthetis their food themselves by the process of photosynthetis, तो ये जितने भी points लिखे हुए हैं, ये सारे बहुत important points है जिनसे की question बनना 100% compulsory है, तो green plants होते हैं, वो अपना food themselves prepare करते हैं, खुद से prepare करते हैं process क्या होता है prepare करने उनका, तो वो होता है photosynthetis इसलिए हम लोग उनको कहते है autotrophs, तो वैसे organisms जो अपना food themselves prepare करें खुद से prepare करें, तो हम लोग उनको क्या कहते हैं autotrophs, plant use simple chemical substance, ये भी बहुत जरूरी है, important है कि जो plant होते हैं, वो complex substance का use नहीं करते हैं photosynthetis में सिर्फ और सिर्फ simple substance कहीं use करते हैं, और बनाते क्या हैं, complex बनाते हैं लेते हैं simple और बनाते क्या हैं complex, तो simple chemical substance का use करते हैं, जैसे कि carbon dioxide water और mineral, तो ये exam question पूछा जा सकता है, कि plants use dash substance, तो simple chemical substance और क्या क्या यूज़ करते हैं photosynthetis में, तो carbon dioxide, water यह सब चीज यूज़ करते हैं अगर यह दोनों बहुत इंपॉर्टेंट माइने रखता है फोटोसिंथेरिस के लिए कॉंप्लिक्स कैमिकल सबस्टांस अच्छेस कार्बो हाइडरेट आर जब प्रोड़क्ट ऑफ फोटोसिंथेरिस जैसे कि जब फोटोसिंथेरिस करते हैं तो करने के लिए इनको सिंपल कैमिकल सबस्टांस यह लेते हैं लेकिन जब फोटोसिंथेरिस हो जाता है तो उसमें यह क्या बनाते हैं तो यह कॉंप्लेक्स कैमिकल सबस्टांस बनाते हैं ऐसे कि carbohydrate और carbohydrate release बनाते हैं solar energy is stored in the form of food in the leaves with the help of chlorophyll तो solar एक chlorophyll होता क्या है असल में chlorophyll is a green pigment जो leaf में present होता है इसका function क्या होता है तो ये लीफ में present होता है और जो भी solar energy होता है उसको ये capture करता है oxygen is produced during photosynthetis आपसे पुछा सकता है कि dash is produced during photosynthetis photosynthetis में क्या produce होता है क्या बनता है तो बनता है oxygen और carbohydrate भी बनता है oxygen is released in the photosynthetis and is utilized by all living organisms for their survival oxygen ही वो gas है जो photosynthetis से release होता है जिसका use जितने भी living organism होता है उनके survival के लिए जितने भी fungi होते है यह dead or decaying matter से अपना nutrition derive करते हैं और they are called saprotroph तो जो भी organism dead or decaying matter से अपना food derive करते हैं उनको क्या काज़ता है saprotrophs plants like cascata are parasite जैसे कि plants का example है cascata नाम है तो वह parasite है क्योंकि यह non green plants में आता है और यह depend होता है host plant पे a few animals all a few plants and all animals are dependent on other for their nutrition are called heterotrophs अब ऐसा नहीं है कि जितने भी plant है वो सब आटो ही ट्रॉप्स में आते हैं आटो ट्रॉप्स में केवल green plants आते हैं तो इसलिए यहां पे लिखा हुए है few plants कुछ plants और जितने भी आनिमल होते हैं वो सब यह किस पर depend होते हैं यह depend होते हैं किसी other organism पे इसलिए इनको कहा जाता है heterotrophs तो यहां पर हम लोगा NCRT summary जो है वो खतम हुआ है थैंक्यू